इस जुनेत खान एंड वेलकम बैक तो मैं चैनल तो दोस्तों आज हम लोग आ गए हैं डिनर करने के लिए यह साप पीछे देख सकते हो मिस्टर बीन्स पीजा जो सिटी सेंटर मॉल में है भरू सिटी सेंटर अब दिख सकते हो सेकंड फ्लोर पर यह आया है और इट्स वेरी ब्यूडिफुल आउटलेट बहुत ही अच्छी जगा है तो यहां पर खाने के लिए थे तो फिर मैंने सोचा के चलिए फिर चलते और द लग रहा है दूसरे आउटलेट की कंपेर में वा एंबियंस यहां पर अलग मुझे लग रहा है फोस्फियर भी अच्छा आप देख सकते हो आई वांट पीजा अल्लिमिटेट बहुत ही अच्छे से सजाया है यह आउटलेट भी आप देख सकते हो डिजाइन बहुत ही कि अच्छा है अदेख लग लिए अगा आउटलेट अ देखे लिए लालक और बहुतял शेय्ट रहते हूए और को यहां पर थोड़ा लाइक थोड़ा है क्रीम कलर है ब्रिक कलर से तो बहुत ही अच्छा लग रहा है और बताते आपके रिव्यू कि चैसाज हरेता याप चल का menu, आप देख सकते हैं, आप बड़े पार्टी, किटी पार्टी, अनिवर्सरी, सैलीबरेशन, विट डेकॉरेशन, डेकॉरेशन का चार्ज इस अलग है, बट देख निशन इस मिनिमम त्वेंटी पीपल, तो आप बड़े पार्टी, celebration वो सब भी आप कर सकते हो, unlimited का आप आप देख लेते हैं, that is 259 in the lunch and 289 dinner, of course kids Kelly 199 and 294 dinner है, उसमें आपका आजाएगा 2 unlimited, उसमें आपका आजाएगा 2 types of hot soup, 6 types of salad, 20 types of Italian cold salad, पानी बुरी, garlic bread, cheese, margarita, different pizza, sweet corn, vegetable, paneer pizza, cold ring and of course brownie ice cream, और आप यहाँ पे आला काटे भी ले सकते हैं, अगर आप उनलिमिटेट में नहीं जाना है, आप प्रिफर नहीं कर सकते, burger, garlic bread, Chinese, of course maggie भी है यहाँ पे, different types of mojito, available है यहाँ पे, shakes available है, combo meal भी available, अगर आप combo meal लेना चाहते हो, tiki burger, plain french fries, cold ring, different types of combo meals है, वो आप देख सकते हो, और अलग-अलग offer यहाँ पे रहती है, Monday to Friday, combo 1, 2, 3, 4, 5, तो काफी सारी variety है यहाँ पे, सो देखते हैं, फिर यहाँ पे टेस्ट करते हैं, so guys, थोड़ा walk around में आपको बता देता हूँ, यहाँ पे, यहाँ पे अंदर भी काफी अच्छा location है, बहुत अच्छा decoration किया है, आप family friends के साथ सब के साथ आ सकते हो, छोटे भी अगर आप दो यह तीन लोग है तो वो भी आप बैठ सकते हैं, एक, दो, तीन, चार, बाँ, छे, साथ, आट, आट, दस, बारा टेबल यहाँ पे है, तेरा, सुझा, सातरा से अठारा टेबल है, so it is a good capacity, बहुत ही अच्छी capacity लग रही है, अब हम देख लेते हैं, different type of salads, आपको बता देते हैं, पानी पूरी भी है, cold salads, different types of variety, बहुत यह अच्छा लग रहा है, different type of soups, oh, of कौन भी है, that's a great thing, अच्छा लग रहा है यहाँ पे, काफी कुछ सजाया हुआ है, मैं वीग डेज में आया हूँ, इसलिए शोर कम है थोड़ा, कुछे मुझे भीड में जादा आना पसंद नहीं है, और guys, अब soup आ चुका है, मैंने अपना मन पसंद मंचाउँ soup लिया है, तो टेस्ट करते हैं, hmm, hmm, बहुत ही टेस्टी है, हज़ा आया, वे चलिए खाते हैं, अरे जैमीन, हाई, हाव यू, हमारे दोस्त हम को यह ही मिल गए है, तो फिर जैमीन, बताइए, कैसा लग रहा है आपको आपको आउटलेट और पीजा, इस बयर फैंटासिक पीजा, तो यू रह वियर वकाम में फैमेली, ओके वह एंजो इस पीजा, अच्छा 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 भरेबल, आ कि मंदे दू परेड़, ठीज़द अच्छ वारी मच्वांबो, तो इस पीजा बाबीजी आप भी एंज्टॉय कर रहे हैं? इस प्रश्टॉय के लिए टो गाइज हमको थोड़ा महुका मिला है ओनर के साथ बात करने का मेडम बताइए के Mr.Beans Pizza जो है वो किस तरह युनिकनेस Mr.Beans Pizza की का है कंपेर टू अल अधर आउटलेट्स कुके बरुच में काफी सारे आउटलेट है तो एक युनिकनेस Mr.Beans Pizza में क्या है? हमारे युनिकनेस में तो यह है कि सारे जो अधर अनलिमिटेट पीजा है वो कंसंट्रेट करते हैं सलाट्स पर लाइक के ओनली सलाट्स ही खिलाना है मैं तो यह हमारे पीजा कैसे वह आप टेस्ट करिया है वह आपको बदा की जो आटलेट से वह यह महां पीजा तक पहुँचने ही नहीं नहीं देगा हमारा जो एक मैंने चंसेप्ट जो है कि आप पीजा खाओ तो उव इसली पीजा कहा सकेंगे अगर सलैट कम खाएंगे मतलब प्यूर पीजा, क्योंकि पीजा आउटलेट हो आप लोग पीजा पर जादा फोकस करते हो और यह जादी हो कि पीजा खाये लोग और हाँ आज आउटलेट में आपको सलेट्स 20, 30, 40 इतना मिल जादा कि पीजा तक आदमी पहुच ही नहीं पाता है इतना सार आप लोग देख लोगे तो आप खाई नहीं पाऊगे येस येस तो यह बहुत ही यूमन मेंटलिटी होती है जी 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 तो मुल सी लॉट्स अफ तिंग्स तुगेदर यू नॉट इपीजा नहीं पाते हो हां वहां तक पहुच नहीं नहीं देता है कोई भी मतलब कि महां तक पहुचे और पीजा खाए ये बहुत ही अच्छा लगा अच्छा माम सेकेंड क्वेशन मुझे ये पूछना था क्योंकि काफी सारे लोग मैंने भी जैसे के मैनेजमेंट कोड़ी पढ़ा ही कि है तो मुझे उस पर से याद आता है कि अगर फ्रेंचाइज ही खोल ली है तो उसके लिए क्या फिसलेटी मुझे क्या करना होगा Sir, we are the first outlet of Gujarat, we are the master outlet, तो अगर आपको गुजरात में कहीं पे भी अपना खुद का फ्रेंचाइज ही खोलना है, Mr. Means Tiza का, तो आप हमें काल कर सकते हैं We have three models in that, dine-in model, qsr model and take-away model, तो वो तीनो को आप कहीं पे भी अगर आपको उपन करना है, तो आप हमारी मदद से कर सकते हैं, you can call us on given number Okay, ठीक है, तो मैं हमारे दर्शकों के लिए description में number दे दूँगा, तो अगर किसी को भी फ्रेंचाइज ही open करना है बरूच में या कहीं पे भी anywhere in Gujarat, तो वो आपका contact कर सकते हैं और आप उनको ज़रूर गाइड करोगे We will provide human resource, then equipment, then कैसे interior करना है, we will do everything for them Okay ma'am, thank you so much, आपने अपना कीमती समय दिया, बहुत ही अच्छा लगा आपसे बात करने के, और I wish you very all the best Thank you so much So, let's ask our second customer, Ms. Aksha ji, you are with the family, all the plates, so tell me, first time you came here? No, first time you came here Okay, so how did your atmosphere here and the food and the pizza? कैसा लगा? यहां का pizza अच्छा था, यहां का experience अच्छा था, यहां पर खाना अच्छा मिलता है और पीजा में, चीज पीज़ा जारा अच्छा है Okay, so you are enjoying, मजा आता है आपके यहां पर यहांदी फैमिली भी काफी खूश है चलो, thank you so much आते रहिए, keep coming, thank you तो guys, हमको मौका मिला है किचन में आने का तो देख सकते हैं, यहां पर बहुत ही साफ सुत्रा और हाईजीन मेंटेन किया हुआ है जो आजकल चल रहा है, दुसरे आउटलेट पर काफी सारे इशूज आ रहे है लेकिन यहां पर देखने पर लग रहा है कि क्लीनिनेस मेंटेन हो रही और यह देख के बहुत ही अच्छा लगा तो हम बहुत ही अच्छा और साफ सुत्रा खाना खा रहे हैं यह बहुत बड़ी बात है अच्छा मेंटेन किया है यहां पर चलो, good job done तो गाइस मुझे किचन में जाने का मौका मिला है तो मैंने सोचा कि आपको यह भी बता देता हूं कि हम जो आराम से बैठके मजे से पीजा खाते है उसके पीछे जो महनत मशक्कत लगती है वो इस तरह से महनत लगती है और इस तरह से कुछ प्रिपरेशन होती है और ये चला पीजा ओवन के अंदर और ये गार्लिक ब्रेड विल्कुल रेडी टू इट बनके बाहर आ गया है तो गाइस ये पीजा तयार हो गया है और ये कुछ ऐसे साव किया जाता है ऐसे कटिंग किया जाता है देख लीजिए तो ये प्रोसीजर है मैंने सुचा आज आपको तोड़ा इंसाइट मतलब किचन के अंदर किस तरह से पीजा तयार होते है पीजा आउटलेट में वो बता दू तो ये तयार हो गया हमारा पीजा तो गाइज अव गार्लिक ब्रेड आ चुका है हमारा मन पसंद फिर चलिए खाईए खाते हैं और टेस्ट करते हैं और बताते हैं फिर आपको अब यह अच्छा है एक दम सॉफ्ट है मजा रहे जैसा होना चाहिए एक दम थोड़ा सा क्रिस्पी एक दम लिहासे बेस एक दम सॉफ्ट और यह ऐसा ही है बिलेवगों तो गाइज अब हमारे पीजा आ चुके है हमारा एक पीजा है पनीर दुसरा है कौन पीजा एक है वेजी पीजा और एक हमारा सबसे बहुती चाहिता मार्गरिटा पीजा बहुती खुबसूरत तरीके से सजाए हुए यहां पर बहुती अच्छा लग रहा है तो फिर खाते हैं और देखते हैं कैसा है अब हम वाधी अच्छा पीजा है मार्गरिटा पीजा मुझे अच्छा लगा मजा रहा है घाने में इदम सॉफ्ट भी है अब पनीर का प्राइब करते हैं है है अब बहुती लजीज एकदम जैसे मुव में घुल जाता है मुव में डाल देई बहुती अच्छा लग रहा है रियली इंप्रासी ए मजा आगया तो गाइस जैसे के मैंने आपको बताया था यहाँ पे आप different type of kitty party, birthday party, anniversary celebration कर सकते हैं और साथ में to open a new franchise mobile number आप screen में देख सकते हैं उस पे आप call कर सकते हो और हाँ गाइस एक बात मैं आपको बताना भूल गया यहाँ पे अगर आप आते हो तो ऐसा नहीं सिर्फ unlimited pizza ही है आप देख सकते हो different type of combo जिसे के 4 regular pizza है 350 में, 89 में hot coffee, tea, 4 pieces of garlic मतलब आप ऐसे combo भी ले सकते हो for college students अगर आपको unlimited नहीं खाना है या आप कभी भी shopping के लिए यहाँ पे आते हो तो आप यह combo भी ले सकते हो overall it is a really great experience over here at Mr. Bean's Pizza तो guys हमारा यहाँ पे खाना खतम हुआ हमने बहुत ही अच्छे से खाया different type of pizza, different type of salad, soup, बहुत ही मज़ा आया बहुत enjoy किया और बहुत ही बहुत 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 ही बहुत ही बहुत है और अच्छा outlet है तो अगर आप स्टेशन के करीब हो, स्टेशन रोट के पास या रेलवे स्टेशन के पास और सेटी सेंटर में आपको पीजा खाना है तो आप Mr. Bean Pizza में जरूर विजिट कीजिए, आपको बहुत ही मज़ा आएगा, बहुत ही अच्छा लगेगा अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को जादा से जादा लोगों तक शेर कीजिए और आप कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि आपको वीडियो कैसा लगा, थैंक यू